नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, आज 28 अप्रैल 2019 बुधवार का दिन है और आज दिन भर की बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, Breaking News हेडलाइन, आज की ताज़ा खबरें आप सभी के लिए हाजिर हैं। दोस्तों, आज के मुख्य समाचारों में बताई जाने वाली सभी खबरें काफ़ी महत्वपूर्ण है और हमारी टीम के द्वारा आपके लिए एक एक खबरें चयन करके लिए लाई गई हैं, इसीलिए इस वीडियो को ध्यान से और आखिर तक जरूर देखेगा। साथ ही दोस्तों, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पर लाइक कर दें, शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक और आपका शेयर ही हमारी मेहनत का फल होता है। साथ ही वीडियो के नीचे दिए गए लाल बटन पर जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि आपको दिन भर की बड़ी खबरों के अपडेट मिलती रहे। साथ ही दोस्तों, आपके लिए एक छोटा सा सर्वे, अगर आप इस सर्वे में हिस्सा लेते हैं तो इससे आपका दिमाग भी तेज होगा। तो दोस्तों, आपको इसी वीडियो के नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में बताना है कि लोकसभा चुनाव 2019 में भाजपा को कितनी सीटें मिली थी। तो दोस्तों, फटाफट से आप इसका जवाब कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। चलिए दोस्तों, जानते हैं आज की पहली बड़ी खबर अपडेट। अगर आपको आधार कार्ड में अपनी फोटो पसंद नहीं है तो यूँ बदलें अपनी फोटोग्राफी। जी हाँ दोस्तों, अगर आधार कार्ड में एक सरकारी पहचान पत्र होता है जिसमें आपका बायोमेट्रिक डाटा और पहचान के से जुड़ी हुई कुछ जानकारियाँ होती हैं। भारत में किसी भी व्यक्ति की पहचान का सबसे पुख्ता सबूत आधार कार्ड होता है। कई बार आपको आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर या पता जैसी सूचनाएँ अपडेट करवानी पड़ती हैं, लेकिन इसके अलावा आप चाहें तो अपने आधार कार्ड में अपनी फ़ोटो भी अपडेट करवा सकते हैं। आधार कार्ड में अपनी फ़ोटो अपडेट कराने के दो तरीके होते हैं, या तो आप उदय या उदय यू I D I यानी कि उदय की सेल्फ सर्विस अपडेट पोर्टल पर खुद अपडेट कर सकते हैं, या फिर नज़दीकी आधार इनरोल सेंटर पर जाकर भी आप ऐसा करवा सकते हैं। आधार कार्ड में फ़ोटो ऑनलाइन अपडेट नहीं होती है, आपको इसके दो ही तरह के होते हैं। इन दोनों तरीकों में से कोई भी तरीका अपनाकर आप आधार कार्ड में अपनी फ़ोटो जो अपडेट करवा सकते हैं। और दोस्तों, किस तरीके से अपडेट होगी आपकी फ़ोटो, यहाँ पर आप तरीका जो है वो देख सकते हैं। कुछ स्टेप्स आपको दी गई हैं तो स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। इन स्टेप को अगर आप फॉलो करते हैं तो आप अपने आधार कार्ड में फ़ोटो जो है वो अपडेट करवा सकते हैं। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं आज की अगली बड़ी खबर अपडेट। 30 मई को शाम सात बजे पीएम मोदी पद की शपथ लेंगे मोदी, राष्ट्रपति भवन में होगा समारोह। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का शपथ ग्रहण समारोह 30 मई को शाम सात बजे होगा और 30 मई को प्रधानमंत्री के साथ केंद्रीय मंत्री भी राष्ट्रपति भवन में पद और गोपनीयता की शपथ लेंगे। नरेंद्र मोदी गुरुवार को दूसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। शपथ ग्रहण समारोह में विभिन्न देशों के मेहमान के आने की अभी तक कोई पुष्टि नहीं हो पाई है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद चुने गए नेताओं और पद और गोपनीयता की शपथ उन्हें दिलाएंगे और शपथ ग्रहण समारोह राष्ट्रपति भवन में होगा। केंद्रीय मंत्रियों में कितने सदस्य होंगे इस बारे में अभी तक किसी भी तरह की कोई पुख्ता सूचना जो वो नहीं आई है। अटकलें लगाई जा रही हैं कि कौन से मंत्रियों को किस किन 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 लोगों को यहाँ पर मंत्री पद के लिए चुना जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप भी चुनाव चुने गए मंत्रियों की लिस्ट देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि आपको तीस जून को पूरी डिटेल और पूरी जानकारी जो मिलती रहे। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं आज की अगली बड़ी खबर अपडेट। शपथ लेने के बाद में इन नई योजनाओं को लागू कर सकती है नरेंद्र मोदी, आपको होगा फायदा। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली भारतीय जनता पार्टी ने बहुमत से भी अधिक सीटें हासिल कर एक बार फिर से सत्ता में अपने नाम कर लिया और अब 30 मई को वह दोबारा प्रधानमंत्री पद की शपथ ले सकते हैं। भाजपा को मिले प्रचंड बहुमत के बाद में अब सरकार अपने नए एजेंडे को लेकर चर्चाएं तेज कर दी हैं और इस बार खास बात यह होगी कि वह 100 दिन नहीं बल्कि 1000 दिन का एजेंडा पर कार्य करेगी। जी हाँ दोस्तों, पिछली बार मोदी सरकार ने 100 दिन का टारगेट बनाया था, लेकिन इस बार मोदी सरकार ने शुरुआती में एक हज़ार दिन का टारगेट बनाया और 2022 के मध्य तक ये टारगेट खत्म हो जाएगा और यह बात अधिकारियों ने बताई है। आइए जानते हैं नरेंद्र मोदी के एक हज़ार दिनों के एजेंडे में क्या कुछ शामिल होगा। जी हाँ दोस्तों, रोजगार के लिए आ सकते हैं ये नई योजनाएँ। जी हाँ दोस्तों, देश के युवाओं को रोजगार दिलाने के लिए नरेंद्र मोदी सरकार ने कई प्रयास किए हैं और तीस मई को शपथ लेने के बाद इस दिशा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक और बड़ा कदम उठाएँगे और लाखों लोगों को यहाँ पर रोजगार के लिए अवसर जो है वो पैदा करवाएँगे। और इसी के साथ किसानों के लिए हो सकती है बड़ी घोषणा। जी हाँ दोस्तों, किसानों को भी मोदी सरकार का काफ़ी फोकस होगा और यहाँ पर मोदी सरकार किसानों के लिए बड़ी बड़ी योजनाओं को तैयारी कर रही है जिन्हें घोषणा की जाएगी। और वहीं चौबीस घंटे बिजली देने का लक्ष्य भी भाजपा ने एजेंडे पर काम करना शुरू कर दिया है और सरकार का पावर सेक्टर के पावर बैंक प्लान के जरिए चौबीस घंटे तक बिजली देने का लक्ष्य भी बनाया गया है ताकि हर गाँव और दूर दराज के इलाकों तक बिजली पहुंचाई जा सके। वहीं बैंकिंग सेक्टर में हो सकते हैं बड़े बदलाव। जी हाँ दोस्तों, बैंकिंग सेक्टर में भी बड़े बदलाव हो सकते हैं। वही आईबीसी में हो सकता है संशोधन। तो दोस्तों ऐसे कुछ बड़े योजनाएँ हैं, इनके अलावा भी और बहुत योजनाएँ हैं जहाँ पर सरकार एक हज़ार दिन में इन्हें पूरा करने का लक्ष्य बनाया है। इसी के साथ दोस्तों आज की अगली बड़ी खबर अपडेट है कि पेट्रोल और डीजल की महँगाई से अभी राहत नहीं है, तीन रुपए तक बढ़ेंगे दाम। जी हाँ दोस्तों, पेट्रोल और डीजल की महँगाई से जल्द ही राहत मिलती हुई गुंजाइश जो है वो नहीं दिख रही और आए दिन ही पेट्रोल और डीजल के लगातार दाम बढ़ रहे हैं, जिसके कारण आपको बढ़ी हुई दामों से जनता को जो है वो परेशानी हो रही है। पेट्रोल और डीजल के दाम में रविवार को लगातार चौथे दिन की वृद्धि का सिलसिला जारी रहा है। जानकारों के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल में पिछले दिनों रही तेजी के कारण चलते देश की विपणन कंपनियाँ पेट्रोल और डीजल के दामों में आगे तीन रुपए प्रति लीटर की वृद्धि कर सकती हैं। जी हाँ दोस्तों, पेट्रोल और डीजल दोनों में ही तीन तीन रुपए की वृद्धि की जा सकती है और ये वृद्धि जल्द ही की जाएगी, ऐसा जो है अनुमान लगाया जा रहा है। इसी के साथ ही इंडियन ऑयल की वेबसाइट के अनुसार तथा दिल्ली, कोलकाता और मुंबई, चेन्नई में पेट्रोल और डीजल के भाव दोस्तों आप अपने स्क्रीन पर क्रम से देख सकते हैं। पेट्रोल के क्या भाव है, डीजल के क्या भाव है। इसी के साथ अगर आप अपने शहर या गाँव के पेट्रोल और डीजल के भाव देखना चाहते हैं तो आप आईओसीएल की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जा सकते हैं। चलिए दोस्तों जान लेते हैं आज की अगली बड़ी खबर अपडेट। अब पिचहत्तर प्रतिशत लोगों की सहमति से कराया जा सकेगा सोसाइटी का पुनर्विकास, नए विधायक को मंजूरी है। जी हाँ दोस्तों, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने गुजरात को 25 साल पुरानी समूह आवासीय सोसाइटी का पुनर्विकास से संबंधित एक विधेयक को अपनी सहमति दे दी है। इसके लिए किसी भी सोसाइटी को पुनर्विकास के लिए उसमें रहने वालों को 100 प्रतिशत लोगों के बजाय पिचहत्तर प्रतिशत लोगों की सहमति मिलना ही जरूरी होगा। जी हाँ दोस्तों, पहले ये 100 प्रतिशत लोगों तक की थी कि किसी सोसाइटी में यदि 100 प्रतिशत लोग कह देंगे तो वहाँ पर बिल्डिंग को बनाना का कार्य जो है वो पुनर्निर्माण उसका शुरू कर दिया जाएगा। और देखते हुए कि 25 या 30 साल से पुरानी जो बिल्डिंगें बनी हुई है, यानी काफ़ी सालों से जो पुरानी बिल्डिंग है, उन्हें पुनर्निर्माण करने की आवश्यकता होती है, वरना उनका खतरे का आभास होता रहता है, यानी वहाँ पर दुर्घटना होने के चांस होते हैं। तो पहले ये 100 परसेंट लोगों पर था, लेकिन अब इसमें बहुत बड़ा संशोधन कर दिया है कि अब पिचहत्तर प्रतिशत लोगों ने हामी भर दी है तो इसे पुनर्निर्माण कार्य शुरू किया जाएगा, जिससे कि काफ़ी लोगों की जान इसमें बचेगी। दोस्तों बहुत ही अच्छा ये काम किया जा रहा है। इसी के साथ ही दोस्तों अगली बड़ी खबर अपडेट निकल कर आज बीएसएनएल का ये नया प्लान हुआ एक सौ रुपये सस्ता, पाँच जून तक रिचार्ज कराने का मौका भी है। जी हाँ दोस्तों, सार्वजनिक क्षेत्र की दूरसंचार कंपनी भारत संचार निगम लिमिटेड यानी कि बीएसएनएल ने कुछ चुनिंदा सर्किलों में अपना ग्राहकों के लिए स्पेशल ऑफर पेश किया है। इसके तहत बीएसएनएल ने तेलंगाना आंध्र प्रदेश सर्किल के ग्राहकों के लिए तथा आठ सौ निन्यानवे रुपये के प्लान को सात सौ छियासी रुपये में पेश कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर एक सौ तेरह रुपये इस प्लान को सस्ता कर दिया। इसके तहत कंपनी ने प्रीपेड ग्राहकों को किसी भी नेटवर्क पर अनलिमिटेड वॉइस कॉलिंग की सुविधा दे रही है। और दोस्तों, इसके बारे में प्लान की डिटेल है, थोड़ा सा अगर आप वीडियो को रोककर और भी देखना चाहते हो तो देख सकते हो। यहाँ पर प्लान में काफी सस्ता एक सौ तेरह रुपये तक ये प्लान जो है वह सस्ता किया गया है। इसकी डिटेल आप यहाँ पर देख सकते हो, थोड़ा सा वीडियो रोककर भी। वहीं दोस्तों बात करते हैं आज की अगली बड़ी खबर अपडेट की। सौ रुपये रोज की बचत आपको दिलाएगी दस लाख रुपए, ऐसे बन सकता है बड़ा फंड। जी हाँ दोस्तों, रिटायरमेंट के बाद में जीवन यापन करना एक बेहद ही मुश्किल होता है। स्थानीय आमदनी नहीं होने के कारण यहाँ पर मुश्किलें बढ़ जाती हैं और ऐसे में नौकरी के दौरान बचत करना बेहद जरूरी होता है। लेकिन बचत का सही जगह पर निवेश करना भी बहुत ही बड़ा फायदा होता है, नहीं तो एक बड़ा फंड जो है वो नहीं बन पाता और बड़ा फंड के रूप में आपके पैसे जो है वो नहीं बदल पाते। आज हम आपको ऐसे ही एक निवेश के बारे में बताने जा रहे हैं जहाँ पर आप अपने छोटी सी की बचत को भी बड़ा बजट के रूप में और बड़ा फंड के रूप में यहाँ पर तैयार कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, पी पीपीएफ में अगर आप पैसा जमा करवाते हैं, पीपीएफ में आप सौ रुपये का निवेश करते हैं और सौ रुपये से निवेश शुरू करते हैं तो यहाँ पर आपको दस लाख रुपए तक का एक बड़ा फंड जो है वो आप तैयार कर सकते हैं। तो आप इसकी अधिक जानकारी के बारे में यहाँ पर देख सकते हैं। साथ ही आप बैंक से संपर्क करेंगे तो आपको पूरी जानकारी पीपीएफ खाते के बारे में मिल जाएगी और वहाँ पर आप सौ रुपये से स्टार्ट कर कर दस लाख रुपए तक का बड़ा फंड जो है वो तैयार कर सकते हैं। चलिए दोस्तों जान लेते हैं आज की अगली बड़ी खबर अपडेट। इंडियन रेलवे ने बनाया है सौ दिन का मेगा एक्शन प्लान, जानिए क्या होंगे बड़े बदलाव। जी हाँ दोस्तों, तथा मोदी सरकार 2.0 सरकार 30 मई को शपथ ग्रहण करेगी, लेकिन इंडियन रेलवे ने पहले 100 दिन का मेगा एक्शन प्लान तैयार कर लिया है। इससे सबसे ज़्यादा फोकस यात्री ट्रेनों समेत माल ढुलाई के नए रोड मैप पर भी होगा। भारतीय रेलवे की योजना माल ढुलाई यानी कि गुड्स ट्रेनों के जरिए तथा कमाई बढ़ाना होगा। रेलवे अपनी महत्वाकांक्षी योजना तथा डीएफसी को साल 2020 तक पूरा करने के उद्देश्य से काम करेगी। साथ ही तथा हमसफर ट्रेनों को अन्य रूटों पर भी चलाया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, जिससे कि यात्रियों को भी बड़ा फायदा होगा और आम आदमी को भी सहूलियत देने के लिए ट्रेनों में काफ़ी बड़े बदलाव जो है वो किए जाएंगे। और दो हज़ार बाईस तक ही हमें और दो हज़ार चौबीस तक जब तक मोदी सरकार रहेगी जब तक हमें ये बड़े बड़े अपडेट जो है वो देखने को रेलवे में मिलेंगे, जिससे कि आम आदमी को सुविधाएं जो है वो बढ़ेंगी। इसी के साथ दोस्तों बात कर लेते हैं बड़ी खबर अपडेट की। तो बम्पर कमाई के लिए तथा घर पर खोलें पोस्ट ऑफिस, आज ही करें अप्लाई। जी हाँ दोस्तों, अब रोजगार की तलाश में आप इधर इधर भटकने की जरूरत नहीं होगी। ऐसा इसीलिए क्योंकि हम आपको पोस्ट ऑफिस के जरिए अपना बिजनेस खोल सकते हैं, क्योंकि आप डाक विभाग की पोस्टल फ्रेंचाइजी स्कीम के जरिए आप खुद का अपना पोस्ट ऑफिस खोल सकते हैं और आप अच्छी कमाई कर सकते हैं। पोस्ट ऑफिस के जरिए आप प्रति माह पचास हजार रुपये तक की कमाई कर सकते हैं। आइए जानते हैं इसके लिए आपको क्या करना होगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप गांव या कस्बों के अलावा छोटे शहरों में पोस्ट ऑफिस खोलना चाहते हैं तो यह आपके लिए कमाई का अच्छा और अच्छा साधन बन सकता है। खास बात यह होगी कि पोस्ट ऑफिस खोलने के लिए आपको केवल पाँच हज़ार रुपये की जमानत जो है वो देनी पड़ेगी, यानी पाँच हज़ार रुपये जमा करवाने पड़ेंगे। उसके बाद आपको पोस्ट ऑफिस की फ्रेंचाइजी जो मिल जाएगी और वहाँ पर आप पोस्ट ऑफिस में जितने भी काम होते हैं वो आप कर कर पचास हज़ार रुपये तक की जो कमाई है वो कर सकते हैं। और डिटेल यहाँ पर दोस्तों आप और भी देख सकते हैं, आपको इसमें क्या करना होगा, कहाँ पर अप्लाई करना होगा, पूरी डिटेल आपको अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं आज की अगली बड़ी खबर अपडेट। लोकसभा चुनाव ने चमका दिया मध्य प्रदेश के 1500 प्राइमरी स्कूलों की सूरत, पहली बार पहुँची बिजली और पानी। जी हाँ दोस्तों, तथा मध्य प्रदेश में दूर दराज के इलाके जिलों में 1500 प्राइमरी स्कूलों की सूरत लोकसभा चुनाव ने बदलकर रख दिया है। दरअसल मध्य प्रदेश के इन 1500 स्कूलों में पोलिंग बूथ बनाए गए थे। इसके चलते स्कूलों में स्थानीय बिजली और पानी की व्यवस्था की गई थी, जो कि पिछले कई सालों से नहीं हुई थी। मध्य प्रदेश के चीफ इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट के मुताबिक प्रदेश में पंद्रह स्कूलों तक बिजली की व्यवस्था चुनाव के दौरान की गई है और बताया जा रहा है कि आगे आने वाले दिनों में भी भारत के अन्य इलाकों में भी ऐसे ही स्कूलों में पानी और बिजली की व्यवस्था जो है वो जल्द से जल्द की जाएगी और हर स्कूल और हर बिजली और पानी की व्यवस्था जो है हर स्कूल तक पहुंचाई जाएगी। इसी के साथ दोस्तों, अगली बड़ी खबर अपडेट निकल कर आ रही है कि सिर्फ सत्रह सौ निन्यानवे रुपये में लॉन्च हुआ है यह फोन, इससे दूसरा फोन भी कर सकेंगे आप चार्ज। जी हाँ दोस्तों, यदि आप भी किसी फ़ोन की तलाश कर रहे हैं जिसमें आप दमदार बैटरी मिले और उसी फ़ोन से आप दूसरा फ़ोन भी चार्ज कर सके, तो आपको जीवी मोबाइल से आपके लिए काफ़ी नया और बेहतर फ़ोन होगा। जीवी ने अपना नया फ़ोन लॉन्च कर दिया, देख सकते हैं आप यहाँ पर G V N three seven two zero launch कर दिया है और जीवी ने का दावा है कि इस फ़ोन में रिवर्स चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है, जिसकी मदद से आप तथा यूएसबी के जरिए आप चार्ज कर सकते हैं। और जीवी का ये फ़ोन ब्लैक गोल्ड और ब्लैक ब्लू वेरिएंट में उपलब्ध होगा, इससे आप दूसरा फ़ोन भी चार्ज कर सकते हैं। इसकी बैटरी चार हज़ार एम एच की जो बैटरी पावरफुल बैटरी दी गई है, जिसकी डिटेल है दोस्तों वो आप यहाँ पर थोड़ा सा वीडियो रोककर भी देख सकते हैं। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं आज की अगली बड़ी खबर अपडेट। लोकसभा चुनाव के नतीजों की घोषणा के बाद में हटी आदर्श आचार संहिता। जी हाँ दोस्तों, लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद आचार आदर्श संहिता जो है वो हटा दी गई है और चुनाव आयोग ने लोकसभा चुनाव आंध्र प्रदेश, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश में विधानसभा चुनाव के नतीजों के बाद ऐलान के बाद कर दिया है कि आदर्श आचार संहिता तुरंत प्रभाव से हटा दी गई है। बता देंगे लोकसभा चुनाव 2019 11 अप्रैल से शुरू हुए थे। सात चरणों में चुनाव के बाद तेरह मई को नतीजे घोषित कर दिए गए। लगभग एक से डेढ़ महीने तक आचार आदर्श आचार संहिता जो है वो लागू रही थी, अब इसे हटा दिया गया है। इसी के साथ दोस्तों अगली बड़ी खबर अपडेट निकल कर आ रही है कि स्टार्टअप के लिए नियम होंगे आसान, एक घंटे में हो जाएँगे सारे काम। जी हाँ दोस्तों, वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय स्टार्टअप कंपनी के लिए जीएसटी दाखिल करने और कर रिटर्न भरने समेत विभिन्न नियमों के अनुपालन में लगने वाले समय को कम करने की तैयारी में है। मंत्रालय ने स्टार्टअप स्टार्टअप के हर महीने अनुपालन में लगने वाले समय को घटाकर मात्र एक घंटा करने का प्रस्ताव दिया। एक अधिकारी ने यह बात बताई है कि नए उद्यमियों नियमों की आवश्यकताओं को पूरा देखते हुए इनमें लगने वाले समय को कम करने के उद्देश्य से ही ये कदम उठाया गया है। इससे ये कंपनियों को अपना मुख्य काम पर ज़्यादा से ज़्यादा समय दे पाएंगे और वृद्धि कर पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, ऐसा कुछ बड़ा अपडेट है जिसकी डिटेल जो है दोस्तों आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। चलिए दोस्तों जान लेते हैं आज की अगली बड़ी खबर अपडेट। भूकंप के झटकों से दहले देश के कई राज्य, जान माल का नुकसान नहीं। जी हाँ दोस्तों, देश के कई राज्यों में आज एक से अधिक भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। सबसे पहले निकोबार द्वीप समूह में भूकंप के झटके देखे गए थे, जिसके रिएक्टर स्केल पर भूकंप की तीव्रता 4.5 बताई जा रही है। वहीं बिहार, झारखंड के भी कई इलाकों में भूकंप के झटकों को महसूस किया गया था। भूकंप के झटकों के कारण लोगों अपने लोग जो है वो अपने घरों से बाहर निकल आए। बताया जा रहा है कि भूकंप के झटके कुछ देर तक महसूस किए गए। शुरुआती जानकारी के अनुसार अभी तक जानमाल की कोई नुकसान जो है वो नहीं हुआ है। दोस्तों, ये थी आज दिन भर की बड़ी खबरें, बड़ी अपडेट, मुख्य समाचार। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और वीडियो के नीचे दिए गए लाल बटन पर जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि आपको दिन भर की बड़ी खबरों की अपडेट मिलती रहे। जय हिंद, धन्यवाद।